नमस्कार, आज हमारे खास मुलाकात में आज के हमारे खास मेहमान हैं शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे, जिला प्रमुख नागपुर शहर से, और पूर्व महापौर किशोर कुमेरिया जी, जो अपने बेबाक अंदाज के लिए जाने जाते हैं। आज इस खास मुलाकात में हम इनसे बातचीत करेंगे और महाराष्ट्र में वर्तमान में जो चीज़ें घट रही हैं, घटनाएं हो रही हैं, जो राजनीतिक हलचल मची हुई है, इन पे हम राय विचार करेंगे और चर्चा करेंगे। तो सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे बीसीएन के इस स्टूडियो में। आ, सबसे पहला सवाल ये करूंगा कि शिवसेना के दो विंग हो चुके हैं, दो पार्ट हो चुके हैं, शिंदे गट और ठाकरे गट। सवाल ये है कि आप अभी भी शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे के गुट में हैं और ठाकरे गुट में आप क्यों हैं?
मैं करीबन तीस साल से शिवसैनिक के रूप में इस शहर में काम करता हूँ। गट शाखा प्रमुख से लेके शहर प्रमुख तक मैंने काम किया और काम करते करते शिवसेना के पद्धत से लोगों ने मुझे नगर सेवक बनाया, मैं इस शहर का उपमहापौर बना और पक्ष ने विश्वास करके मुझे अभी जिला प्रमुख बनाया और मैं माननीय शिवसेना प्रमुख के विचार पे चलने वाला शिवसैनिक हूँ और उनके विचार पे मैं अभी काम करते कर रहा था, कर रहा हूँ और आगे भी करते रहूँगा।
जी। सर, जैसा कि आपने बताया कि आप एक बड़े पद पे हैं और बड़े पदों पे आप इससे पहले रह भी चुके हैं। हाल फिलहाल में उद्धव ठाकरे जी नागपुर आए और नागपुर यानी कि देवेंद्र फडणवीस के शहर में आए और उनके शहर में आकर के उन्होंने कहा कि देवेंद्र फडणवीस नागपुर के लिए कलंक है, जो मुद्दा अभी पूरे महाराष्ट्र में मुझे लगता है कि जोरों पे है और नागपुर में खास करके है। तो इस विषय में आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है इस विषय पे?
सबसे पहली बात तो ये है कि अपना ये जो देश है, ये संविधान पे चलने वाला देश है
जी। जी।
और यहाँ के जो प्रमुख है
जी।
राष्ट्रपति जी, पंतप्रधान जी और सारी यहाँ पे जो व्यवस्थाएं है संविधान के माध्यम से, न्यायमंडल हो गया, शासकीय हो गया, वैज्ञानिक हो गया, ये सभी स्वतंत्र है।
जी।
ये विषय, इन विषय पे बात करने के लिए मैं इतना बड़ा भी नहीं हूँ, लेकिन फिर भी महाराष्ट्र में ऐसा हो रहा है कि एक केंद्र में केंद्र सत्ता है और राज्य में परिधि सत्ता है।
जी। अपनी एक राय। हम्म। जी।
इस प्रकार की ये राज्य सरकारें और केंद्र सरकार इस प्रकार का संविधान के हिसाब से सारा कारभार अपने देश में चलता है। लेकिन अभी इस सारे राज्यों में सबसे जो अमीर अपनी राज्य है महाराष्ट्र,
महाराष्ट्र,
इसमें केंद्र का बड़ा हस्तक्षेप हुआ है, हो रहा है और सत्ता की लालच में भारतीय जनता पार्टी किसी भी प्रकार का काम इस राज्य में कर रही है, हो रहा है।
जी।
और इसमें लोग काफ़ी ऐसी संभ्रम वाली व्यवस्था लोगों के मन में हुई है। इस महाराष्ट्र में जिस प्रकार से राज्यपाल है, एक संवैधानिक पद है,
पद।
राज्यपालों के साथ में मिलके उन्होंने भी इसमें अपने आज तक महाराष्ट्र की इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ कि सवेरे शपथ हुई, विधि हुई है, ऐसा महाराष्ट्र में नहीं हुआ।
जी। नहीं जी।
लेकिन इन राज्यपाल के माध्यम से, और ऐसा कहीं कानून में लिखा भी नहीं कि ये ऐसा सवेरे कर सकते हैं या, लेकिन ऐसा हुआ है।
जी।
इस लिए बड़ा ये केंद्र सरकार का हस्तक्षेप मैं कहूँगा। और ऐसा महाराष्ट्र में पहली बार हुआ। महाराष्ट्र में ज़्यादा, यानी मैं कहूँगा कि ये भारत की राजनीति में, राज्य में, यानी महाराष्ट्र राज्य में महाभारत ही चालू है, इस प्रकार का मैं कहूँगा।
हम्म।
उसके बाद ये जो ईडी व्यवस्था है, केंद्र सरकार का हस्तक्षेप जो है, ईडी का जो व्यवस्था का जो ये सिस्टम है, ये सिर्फ कायदा सुव्यवस्था संभालने के लिए, रहने के लिए, शांतता रहने के लिए इस प्रकार की ये व्यवस्था है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन ईडी उस प्रकार का न करते हुए अशांतता का काम ईडी के माध्यम से हो रहा है।
जी।
पक्ष फोड़ने के लिए ईडी का वापर किया जा रहा है।
हम्म।
लोग अगर पार्टी में खुद के भाजपा पार्टी में अगर उनको लेना है तो ईडी का उपयोग हो रहा है।
हम्म।
उसके बाद जो अपना इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया है, जो कि एक सेपरेट है, जो विकास के लिए, इस देश के प्रगति के लिए मीडिया का सबसे बड़ा महत्वपूर्ण रोल है, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया।
हम्म। जी।
लेकिन उस प्रकार का मीडिया में भी, भी अगर देखा जाए तो मीडिया का भी वापर राजनीति में हो रहा है। ये बड़ी दुर्दैवी बाब अपने इस महाराष्ट्र में हो रही है।
हम्म हम्म। तो सर जैसे अभी आपने कहा कि भाजपा सत्ता की लोभी है, ईडी जैसी संस्थाओं का सत्ता के लिए उपयोग कर रही है। अभी हाल फ़िलहाल में एनसीपी टूटी, उससे ठीक लगभग एक वर्ष पहले शिवसेना टूटी। तो क्या आप इसको भी इसी नज़र से देखते हैं? क्या ये सब इसी के लिए किया गया या इस तर, इस प्रकार का कोई दबाव बनाया गया?
मेरा कहना वही है कि इस महाराष्ट्र में जो अभी न्यायपालिका है, न्याय व्यवस्था है, न्याय व्यवस्था के भी डिसीजन इस प्रकार के आ रहे हैं कि एक तरफ से वो बोलते हैं कि ये सही है और वो भी यानी दबाव में ही काम कर रहे हैं, इस प्रकार का निर्णय आ रहा है।
जी। हम्म।
और ये सत्य के लिए तो जैसा ऐसा हो गया कि शिंदे जी है, इनको सबसे पहले तो जो शिवसेना पार्टी है वो पार्टी से सबसे पहले अलग किया गया और उनको अलग करने के बाद में उन्हीं से गठबंधन करके सत्ता बिठाई गई।
जी। हम्म। जी। हम्म।
यानी इस प्रकार का सत्य के लिए ये सब माहौल चल रहा है। और अभी तो ऐसा हुआ है कि घर घर में ही लड़ाई का माहौल चालू हो गया।
शुरू हो गया।
एनसीपी जो है राष्ट्रवादी, उसने घर में ही झगड़ा लड़ाई का माहौल चालू हो गया।
हम्म। जी।
यानी इस महाराष्ट्र में इस प्रकार का वातावरण सब चालू है और ये न्याय व्यवस्था पे
सर, क्या आपको ऐसा लगता है कि ये सब जो पार्टियों का टूटना बड़े पैमाने पर और बड़े लेवल पे, इससे आम जनता के बीच में उद्धव ठाकरे के लिए लोगों के मन में सहानुभूति होगी, इस प्रकार हो सकती है चीज?
ये सब जो चल रहा है ये भारतीय जनता पार्टी की जो सत्य की लालच है, इस प्रकार का वातावरण पूरे महाराष्ट्र में और देश में ये जनते में भी लोगों का ये कहना है।
जी।
और उसी वजह से ये सारी बातें हो रही है।
हम्म।
घर घर में लड़ाई हो रही है, ये पार्टी से तो पार्टी के पार्टी में फोड़ा जा रहा है, फिर उनको लिया जा रहा है और सत्ताएं बनाई जा रही है, सवेरे शपथ विधि हो रही है, ईडी का वापर हो रहा है, मीडिया का वापर हो रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी ये ईवीएम मशीन है, इस देश में ईवीएम मशीन के बारे में आ, आ, इतना विदेश में बंद हो रहे ईवीएम, और इस देश में सारे पार्टियों का कहना है कि भाई ईवीएम नहीं होना चाहिए, उसके बावजूद में उसमें कोई निर्णय या फैसला लोगों के मत से होना चाहिए, ऐसा मुझे कहना है।
जी।
और ये सारे वातावरण से महाराष्ट्र में सबसे बड़ा जो अपनी आर्थिक राजधानी है मुंबई, ये महाराष्ट्र राज्य अमीर राज्य इस देश में है,
हम्म। जी। हम्म।
तो इसमें सबसे बड़ा असर जो है वो सारे व्यापारियों का और कंपनियों का और उसके माध्यम से रोजगार और इन्वेस्टमेंट करने को व्यापारी लोग जो है ना वो आ नहीं रहे, कतरा रहे हैं, क्योंकि वातावरण ऐसा हो गया है कि आ, साल भर में दूसरी सत्ता, छह महीने में दूसरी सत्ता, हर आ, पक्ष का या सर
हम्म। कतरा कतरा रहे हैं उस पर। जी। हम्म। रा, राजनीतिक माहौल संतुलित न होने से तो तकलीफें तो होती हैं।
वातावरण बदल रहा है।
जी।
इसलिए इस यहाँ पे आ, इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा है कंपनियों का। और जो आपने भी देखे कि भाई जो कंपनियां है वो सब बाहर के राज्यों में जा रही है। तो ये महाराष्ट्र के जनता के लिए ये जो राजनीतिक माहौल है, ये जो महाभारत चल रहा है, ये बहुत महाराष्ट्र की जनता के लिए नुकसानदायक है।
हम्म।
और ये नुकसान अभी पूरी जनता भुग रही है, भुगत रही है और आगे ऐसा नहीं होना चाहिए। ये सारे महाराष्ट्र के जनता का, अपने शहर के लोगों का ये कहना है।
आ, किशोर जी, आ, क्या हम ऐसा माने या फिर जनता को आप क्या बताना चाहेंगे अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आने वाले अगले साल में विधानसभा चुनाव है, तो क्या किशोर कुमेरिया इस बार शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे की तरफ से विधानसभा लड़ेंगे?
चुनाव लड़ना ये पार्टी का विषय है। पार्टी जिसको उम्मीदवारी देती है, पार्टी का निर्णय है। पार्टी ने मुझे 2009 में टिकट दी थी, चुनाव लड़ा था, चालीस हजार वोट भी लिए थे।
जी। जी। जी।
उसके बाद अभी जो विषय है, पार्टी ने अगर टिकट दी तो और जनते की अगर इच्छा होंगी और जनता अगर बोलती है तो निश्चित रूप से इस पे हम विचार करेंगे।
हम्म। जी, जी।
और लेकिन सबसे बड़ा वो चुनाव लड़ना या जीत के आना वो हमारा विषय नहीं रहा है आज तक, क्योंकि मैं पिछले 25 साल से आ, हमारे यहाँ एक हमारे एरिया में सारे धर्म और सारे जात जाति समाज के लोग, पंथ के लोग रहते हैं।
जी। जी। जी।
और मैं 25 साल से एक ही इस पे काम करता हूँ कि नको भेदभाव जात पंथ धर्माचा, येईल त्याचे करणार काम, हा निर्धार किशोर कुमेरियाचा।
जी, जी। जी। अरे वाह, क्या
इसलिए मेरे पास, हमारे पास जो भी फ़ोन करते हैं या हमारे संपर्क में आते हैं, उसी प्रकार के हम कई सालों से काम कर रहे हैं, उसको न्याय देने का काम करते हैं।
जी।
इवन उनके न्याय देने के लिए लोगों को अगर रास्ते पे उतरना पड़े तो वो भी हम पहले उतरे हैं और अभी भी कभी ऐसी नौबत आई तो हम उनके लिए प्रयास करके उनको न्याय दिलाने का काम हम करते हैं।
जी। ग्राउंड लेवल पे खास करके अगर हम शिवसेना ठाकरे गट की हम बात कर रहे हैं, कार्यकर्ताओं को एक रहना और एक बने रहना अभी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि बड़े लेवल पे तो कौन से नेता कब बदल जा रहे हैं इसकी कोई जानकारी बोल नहीं सकते हैं। क्योंकि नीलम गोरे जैसे अगर वरिष्ठ शिव सैनिक अगर शिवसेना के नेता अगर बदल सकते हैं तो एक आम कार्यकर्ता के लिए एक बड़ा क्वेश्चन, बड़ा प्रश्न निर्माण हो जाता है। तो कार्यकर्ताओं को एक साथ एकजुट रखने के लिए एक जिला प्रमुख होने के नाते आप क्या सोचते हो, आपकी क्या भूमिका रहेगी?
अ, सबसे पहले तो ये तुम्हारे अपने पक्ष प्रमुख के प्रति निष्ठे का विषय है।
जी।
उसके बाद में उस पार्टी की जो विचारधारा है उस पे तुम किस प्रकार से काम करते हो और काम करते रहना चाहिए, ये है।
जी।
और तुम्हारे विचार के माध्यम से तुम लोगों की जो भावना है, लोगों के प्रति समाज कार्य की, लोगों के काम आना चाहिए, ये सबसे महत्वपूर्ण है। अभी की जो राजनीति है, अभी का जो माहौल है, जो वातावरण है, सामान्य जनता के मन में ऐसा हो गया है कि ये सिर्फ पैसे वालों की ही अभी राजनीति है।
जी। हम्म।
यानी हर पार्टी में पैसे वालों को ही स्थान दिया जाता है। इस प्रकार की कार्यकर्ताओं की जो निष्ठावान कार्यकर्ते हैं, ये उनकी भावना हुई है।
जी।
और यहाँ पे पैसे वालों को ही चांस दिया जाता है।
हम्म।
उसके बाद में एक सामान्य जनता के माध्यम से अगर देखा जाए या कार्यकर्ता के माध्यम से अगर देखा जाए तो ये राजनीति में आने के बाद ही इतना सारा पैसा लोगों के वो राजनीतिक नेताओं के पास आ जाता है।
जी हाँ, ये तो है।
तो उसमें ये भी कुछ ऐसा भी रहना चाहिए कि इतना पैसा इनके पास किस प्रकार से आ जाता है,
सोर्स क्या है? जी।
ये भी बात रहना चाहिए।
जी।
और जो निष्ठा यानी पैसे के वजह से या पैसे बहुत पैसे कमा लेते हैं उसके वजह से जो निष्ठावान कार्यकर्ता है ना, वो उसको न्याय नहीं मिलता।
जी। जी।
इस प्रकार का वातावरण है।
धन्यवाद किशोर जी, आप आए और काफ़ी अच्छे तरीके से आपने हमारे सवालों के सटीक जवाब दिए। तो दोस्तों, फिर हम हाजिर होंगे खास मुलाकात में हमारे नए गेस्ट के साथ। आप देखते रहें INBCN news.